नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
pm modi Ranchi में आज शाम को करेंगे रोड शो। 15 नवंबर को जनजातीय समुदाय को देंगे सौगात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनजातीय गौरव दिवस पर भगवान बिरसा मुंडा की धरती पर होंगे। इसके लिए पीएम मंगलवार को ही झारखंड आ जाएंगे। पहले जहां पीएम जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर को झारखंड पहुंचने वाले थे, अब खबर है कि पीएम 14 नवंबर की शाम को ही Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंच जाएंगे। इसके बाद pm modi Ranchi में रोड शो करेंगे। रोड शो के दौरान pm modi Ranchi एयरपोर्ट से राजभवन तक जाएंगे। रात में वे राजभवन में ही विश्राम करेंगे। बता दें, 15 नवंबर की सुबह वे सबसे पहले Ranchi के जेल चौक स्थित भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय जाएंगे, जिसके बाद वे Ranchi एयरपोर्ट पहुंचेंगे और हेलीकॉप्टर से खूंटी के लिए रवाना होंगे। फिर पीएम खूंटी के बिरसा कॉलेज मैदान में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए कार्यक्रम स्थल पहुंचेंगे। इसके बाद पीएम भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी जिला स्थित उलिहातू के लिए रवाना होंगे। उलिहातू में प्रधानमंत्री भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगे, साथ ही उनके परिजनों के साथ बातचीत करेंगे। खूंटी में प्रधानमंत्री लगभग 2.5 घंटे तक रहेंगे। पीएम यहां ट्राइबल प्रदर्शनी का अवलोकन भी करेंगे। Ranchi एयरपोर्ट से राजभवन तक 3 लेयर में होगी प्रधानमंत्री की सुरक्षा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के झारखंड दौरे को लेकर पुलिस ने अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली है। प्रधानमंत्री की सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। Ranchi एयरपोर्ट से लेकर राजभवन तक और राजभवन से लेकर खूंटी तक प्रधानमंत्री की सुरक्षा को लेकर 3000 से अधिक जवानों की तैनाती की गई है। बता दें, 2 दिवसीय झारखंड दौरे पर 14 नवंबर को Ranchi पहुंचेंगे। इस दौरान Ranchi के साथ साथ खूंटी में भी कई कार्यक्रमों में प्रधानमंत्री हिस्सा लेंगे। Ranchi एयरपोर्ट से लेकर राजभवन और राजभवन से लेकर खूंटी तक प्रधानमंत्री की 3 लेयर की सुरक्षा व्यवस्था की तैयारी की गई है। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में 3000 से ज़्यादा जवानों की तैनाती की गई। इसमें 100 इंस्पेक्टर, 552 एसआई, 400 एएसआई के अलावा लाठी और महिला पुलिस बल भी शामिल हैं। पीएम के आगमन को लेकर 14 और 15 नवंबर को ट्रैफिक में बदलाव। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Ranchi आगमन को लेकर 14 और 15 नवंबर को शहर की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। 14 नवंबर को एयरपोर्ट से लेकर राजभवन तक रात 8 से 10:30 बजे तक वाहनों का परिचालन बंद रहेगा, जबकि 15 नवंबर को भी ट्रैफिक रूट में बदलाव किया गया है। बता दें, Ranchi के ट्रैफिक एसपी कुमार गौरव के द्वारा जारी किए गए निर्देश में बताया गया है कि 15 नवंबर को सुबह 8 से 10:30 बजे तक राजभवन से जेल मोड़ और वहां से रातू रोड, हरमू रोड होते हुए एयरपोर्ट तक वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। पीएम का कारकेट गुजरने के बाद स्थिति को देखते हुए यातायात सामान्य किया जाएगा। इस संबंध में ट्रैफिक एसपी कुमार गौरव की ओर से सोमवार को निर्देश जारी किया गया है।
Jharkhand के किसानों के लिए खुशखबरी, पीएम किसान की 15वीं किस्त कल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को Jharkhand दौरे पर पहुंचेंगे। पीएम मोदी Jharkhand वासियों को कई योजनाओं की सौगात देंगे। साथ ही वह देश भर के किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि की 15वीं किस्त की राशि जारी करेंगे। बता दें, प्रधानमंत्री किसानों को यह राशि 15 नवंबर की सुबह 11 बजे जारी करेंगे। इस दौरान 18,000 करोड़ की किस्त जारी की जाएगी। वहीं इसके अलावा प्रधानमंत्री जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर 24,000 करोड़ की लागत से पीएम कमजोर जनजातीय समूह मिशन की घोषणा करेंगे। जानकारी के मुताबिक देश में कुल 75 कमजोर जनजातीय समूह हैं, जो 220 जिलों के 22,544 गांवों में निवास करती है। प्रधानमंत्री 7200 करोड़ की लागत से कई योजनाओं का लागत रखेंगे। इसके अलावा कई योजनाएं राष्ट्र को समर्पित भी करेंगे। बर्थडे पार्टी मनाकर घर लौट रहे 3 युवकों की सड़क हादसे में मौत। Jharkhand के रामगढ़ जिले के मांडू थाना क्षेत्र के रिलायंस पेट्रोल पंप के पास जन्मदिन की पार्टी मनाकर वापस घर लौट रहे बुलेट सवार 3 युवकों की सड़क हादसे में मौत हो गई। मृतकों में राजू साव का 19 वर्षीय पुत्र करण कुमार, कुलदीप साव का 20 वर्षीय पुत्र रोहित कुमार और लालदेव करमाली का 19 वर्षीय पुत्र रौनक करमाली शामिल है। हादसे के बाद इलाके में मातम पसरा है। बताया जा रहा है कि तीनों युवक बुलेट पर सवार होकर बर्थडे पार्टी मनाने के बाद अपने घर लौट रहे थे। इसी दौरान उन्होंने अपने आगे चल रही ट्रेलर को पीछे से टक्कर मार दी। इससे तीनों युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। साहेबगंज पथराव में एएसआई समेत कई जवान घायल। धार्मिक स्थल के पास पटाखा फोड़ने पर तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। यह मामला राधानगर थाना क्षेत्र के मसना पंचायत अंतर्गत केलाबाड़ी गांव में हुई है, जहां एक धार्मिक स्थल के पास दिवाली पर्व के अवसर पर रविवार की देर शाम पटाखा फोड़े जाने पर दो पक्षों के बीच स्थिति तनावपूर्ण हो गई। घटना की सूचना पाकर राधानगर थाना प्रभारी चिरंजीत प्रसाद दल बल के साथ मौके पर पहुंचे। इस दौरान दोनों पक्षों को समझाने का प्रयास किया गया, लेकिन एक पक्ष ने राधानगर थाना के पुलिस वाहन पर पथराव कर दिया, जिससे एक एएसआई भी गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं 4 आरक्षी उमेश कुमार, विकास कुमार शाह, श्रीनाथ कुमार राम, अरविंद रविदास व थाना प्रभारी का ड्राइवर घायल हो गए। शिबू सोरेन के संघर्ष के कारण बना अलग Jharkhand. झामुमो के महासचिव सह प्रवक्ता विनोद पांडे ने कहा है कि भाजपा और आरएसएस झूठ को 100 बार बोलकर सच में बदलने की कोशिश करती है। इसी सोच के तहत अलग Jharkhand का श्रेय लेती है। पूरी दुनिया जानती है कि झामुमो के प्रमुख दिसोम गुरु शिबू सोरेन के लंबे संघर्ष और सैकड़ों शहीदों की देन है Jharkhand. भाजपा खुद अपनी पीठ थपथपाना छोड़े। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की बढ़ती लोकप्रियता से भाजपा की जमीनी खिसक गई है। अगले चुनाव में भाजपा का सुपड़ा साफ हो जाएगा। उन्होंने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है।
बीजेपी ने आशा किरण बारला को किया सम्मानित। भाजपा प्रदेश कार्यालय में सोमवार को झारखंड किसान आशा किरण बारला और कोच आशु भाटिया को सम्मानित किया गया। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उनका स्वागत किया और बधाई दी। बता दें, गुमला निवासी और बोकारो में प्रशिक्षण करने वाली आशा किरण बारला ने बीते दिनों 800 मीटर दौड़ में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड समय 2:04:46 मिनट के साथ गोल्ड जीता था। इस अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष मरांडी ने कहा है कि आशा किरण बारला पर हम सभी झारखंड वासियों को गर्व है। आशा किरण बारला और कोच आशु भाटिया को बधाई। पीएम के दौरे को लेकर झारखंड स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 2 दिवसीय झारखंड यात्रा को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है। प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर बिरसा मुंडा एयरपोर्ट, राजभवन, बिरसा मुंडा संग्रहालय, खूंटी के उलिहातू और पीएम मोदी के सभा स्थल पर विशेष डॉक्टरों की टीम एडवांस कार्डियक एम्बुलेंस के साथ मौजूद रहेगी। अलग अलग टीम अलग अलग स्थान पर तैनात रहेगी। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार एयरपोर्ट पर पारस हॉस्पिटल की मेडिकल टीम के साथ विशेषज्ञ डॉक्टर तैनात रहेंगे। वहीं राजभवन में रिम्स के विशेषज्ञ डॉक्टर भी रहेंगे। धीरेन्द्र शास्त्री के झारखंड दौरा 2 से 4 दिसंबर तक होगा कार्यक्रम। धनबाद के चिटाही में 3 दिवसीय धीरेन्द्र शास्त्री बाबा के कार्यक्रम को लेकर धनबाद एसपी कपिल चौधरी रविवार को चिहाटी पहुंचे। उन्होंने उस स्थल का जायजा लिया जहां बाबा का कार्यक्रम आयोजित होने वाला है। एसपी बहुत ज़्यादा समय वहां नहीं रुके। हालांकि इस दौरान उन्होंने फुटबॉल मैदान, वहां आने जाने के रास्ते सहित इससे जुड़ी अन्य सभी तरह की चीज़ों की जानकारी ली। जब तक एसपी के आने की सूचना पर लोग वहां पहुंचे तब तक वे वहां से निरीक्षण कर लौट गए। मालूम हो कि विधायक ढोलू महतो के प्रयास से अगले माह दिसंबर 2, 3 और 4 को बाबा धीरेन्द्र शास्त्री का कार्यक्रम आयोजित होने वाला है। उत्तराखंड टनल हादसा, मजदूरों की मदद के लिए 3 अफसर रवाना। झारखंड के Cm Hemant सोरेन के आदेश के बाद उत्तराखंड के उत्तरकाशी में ब्रह्म कमल और यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर सिलक्यारा और डंडलगांव के बीच निर्माणाधीन टनल में हुई दुर्घटना में फंसे झारखंड के श्रमिकों की सहायता के लिए 3 सदस्यीय टीम उत्तराखंड रवाना हो गई। Cm Hemant सोरेन ने सोशल मीडिया एक्स पर कहा है कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में निर्माणाधीन टनल के अचानक धंस जाने से 40 श्रमिकों के टनल में फंसे होने की सूचना है। इसमें कुछ श्रमिक झारखंड से भी हैं। श्रमिकों की मदद के लिए राज्य सरकार का 3 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल उत्तराखंड भेजा जा रहा है। टनल में फंसे हुए सभी श्रमिकों की कुशलता की उन्होंने कामना की है।
खेलो झारखंड संपन्न, 2000 से ज़्यादा खिलाड़ी लेंगे भाग। झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के तत्वावधान में Ranchi के खेल गांव स्थित वीर बुद्धू भगत स्टेडियम में राज्य स्तरीय खेलो झारखंड तैराकी प्रतियोगिता संपन्न हुई। खेलो झारखंड अंतर्गत राज्य स्तरीय तैराकी प्रतियोगिता के समापन में राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी धीरसेन सोरेंग, झारखंड तैराकी संघ के अध्यक्ष बरखा सिन्हा, महासचिव Upendra Tiwari, senior vice president Shailendra Kumar Tiwari ने विजेताओं को पदक एवं प्रमाण पत्र प्रदान किया। कार्यक्रम का संचालन मोहम्मद जावेद अंसारी ने किया है। सरकारी क्वार्टर से बाहर रहने वाले डॉक्टर पर होगी कार्रवाई। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी चिकित्सा को प्रखंड के आवासीय परिसर में ही रहना होगा। उसके साथ प्रखंड में सेवा देने वाले मेडिकल अफसर को भी प्रखंड परिसर स्थित सरकारी क्वार्टर में रहना होगा। सरकारी क्वार्टर से बाहर रहने वाले चिकित्सकों के खिलाफ मुख्यालय Ranchi को सूचित किया जाएगा। इस संबंध में civil surgeon doctor Chandrabhanu Pratap ने आदेश जारी करके सभी प्रभारी चिकित्सकों को निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र 24 घंटा चले, इसके लिए चिकित्सकों को प्रखंड परिसर स्थित क्वार्टर में रहना होगा। वैसे डॉक्टर की आवासीय भत्ता बंद किया जाएगा जो आवासीय परिसर में नहीं रह रहे हैं। धनबाद में फिलहाल 8 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, जबकि 28 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं। यहाँ पर डॉक्टर और मेडिकल अफसर के लिए अलग अलग क्वार्टर भी बनाए गए हैं, लेकिन प्रखंड परिसर स्थित सरकारी क्वार्टर में प्रभारी अथवा मेडिकल अफसर नहीं रहते हैं। भूत दिखाओ और 50,000 इनाम पाओ, रेलवे का ऐलान। भूत दिखाओ तो 50,000 रुपये का इनाम मिलेगा। झारखंड की सीमा से सटे पश्चिम बंगाल विज्ञान मंच की पुरुलिया जिला शाखा ने फिर से पुरस्कार की घोषणा की है। Ranchi रेल मंडल के झालदा के बेगुन कोदर स्टेशन को भूतहा स्टेशन कहा जाता है। करीब 56 साल पहले इस स्टेशन की भूत रहस्य की बात लीक हुई थी। भूत चतुर्दशी से पहले इलाके के एक बुजुर्ग ने इसका राज खोला। उस समय स्टेशन मास्टर बैद्यनाथ सरकार थे, जिन्होंने भूत दिखने की बात पूरी तरह झूठी गढ़ी थी। बता दें, बेगुन कोदर थाना क्षेत्र के निवासी व शिक्षक परमेश्वर कुमार व शंकर कुमार ने बताया है कि दरअसल स्टेशन मास्टर की 4 बिटिया इलाके में छेड़छाड़ के शिकार हुई थी, लिहाजा वह ट्रांसफर चाहते थे, लेकिन नहीं मिलने पर उन्होंने भूत की कहानी गढ़ी थी। झारखंड स्टेट महिला अंडर 15 क्रिकेट टीम में दिव्या राय का चयन। झारखंड स्टेट महिला अंडर 15 क्रिकेट टीम में आदित्यपुर की दिव्या राय का चयन हुआ है। दिव्या आदित्यपुर के रेडीह बस्ती की शिव शंकर राय की बड़ी बेटी है। दिव्या के पिता डेयरी फार्म चलाते हैं और मां हाउस वाइफ है। एक भाई और बहन स्कूल में पढ़ाई करते हैं। दिव्या राय पूरे कोल्हान की इकलौती लड़की है जिसे महिला क्रिकेट अंडर 15 में Jharkhand स्टेट क्रिकेट में सफलता मिली है। दिव्या अपने टीम के साथ ग्वालियर के लिए रवाना हो गई। पिछले 2 साल से दिव्या राय क्रिकेट का प्रशिक्षण प्राप्त कर रही है। Ranchi में दिवाली की रात कई लोग झुलसे, रिम्स में हुआ इलाज। दिवाली में आतिशबाजी में कई लोग झुलस गए हैं, जिसके बाद कई झुलसे मरीज इलाज के लिए रिम्स और Ranchi सदर अस्पताल पहुंचे। रिम्स के इमरजेंसी में रविवार देर रात तक करीब 10 से 15 ऐसे मरीज पहुंचे जो आतिशबाजी के दौरान झुलस गए थे। रिम्स इमरजेंसी से मिली जानकारी के अनुसार रात्रि 12 बजे तक 10 से 12 ऐसे मरीज पहुंचे जो आतिशबाजी की वजह से छिटपुट जल गए थे। वहीं सदर अस्पताल में करीब 10 मरीज जलने की शिकार होकर इमरजेंसी पहुंचे थे। राहत की बात यह रही कि सभी मरीज जलने की साधारण शिकायतें के साथ पहुंचे थे। अयोध्या की तर्ज पर Ranchi में भी मनी दिवाली। भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या की तर्ज पर Ranchi में भी लोगों ने दिवाली के मौके पर एक साथ हजारों दीपक जलाकर रिकॉर्ड बनाया है। दिवाली के अवसर पर Ranchi के एक सोसाइटी में 7121 दीपक जलाकर दीपोत्सव मनाया गया। रंग बिरंगे बिजली के बल्बों के बीच भगवान श्री राम का नाम लिखे पारंपरिक दीपक ने Ranchi के इस परिसर को अयोध्या नगरी जैसा बना दिया। इस दौरान खास बात यह रही कि इन दियों में प्रदूषण रहित तेल का इस्तेमाल किया गया ताकि किसी भी तरह का पर्यावरण प्रदूषण न हो सके। पीएम मोदी के Jharkhand आने से पहले खूंटी पहुंचे अर्जुन मुंडा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनजातीय गौरव दिवस पर भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू आ रहे हैं। पीएम मोदी के आने से पहले जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा खूंटी पहुंचे। उन्होंने पीएम मोदी की खूंटी यात्रा के मद्देनजर तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने सभा का स्थल बिरसा कॉलेज स्थित फुटबॉल स्टेडियम और अनिगड़ा में निर्माणाधीन हेलीपैड का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने खूंटी के उपायुक्त लोकेश मिश्रा से तैयारियों की जानकारी ली, सुरक्षा व्यवस्था एवं अन्य तैयारियों को लेकर दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान उन्होंने कहा है कि आज़ादी के बाद पहली बार प्रधानमंत्री मोदी बिरसा मुंडा के गांव आ रहे हैं। इससे पूरा क्षेत्र उत्साहित है, लोगों में खासा उत्साह है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री खूंटी की पावन भूमि से कई योजनाओं और कार्यक्रमों को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। पलामू के थाने में तैनात एएसआई की धुनाई, आरोपी गिरफ्तार। पलामू के हुसैनाबाद महिला एवं बाल संरक्षण थाना की ओडी में तैनात एएसआई चंद्रदीप प्रसाद के साथ एक युवक ने मारपीट कर घायल कर दिया। इस संबंध में एएसआई चंद्रदीप ने रेहला निवासी चंदन गुप्ता के खिलाफ हुसैनाबाद थाना में नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। इसमें कहा गया है कि महिला थाना प्रभारी ने मोबाइल पर बताया था कि जपला शहर निवासी पूजा कुमारी पति चंदन गुप्ता के लिए दिए गए आवेदन की जांच कर ले।
वे आवेदिका पूजा कुमारी से आवेदन के आधार पर पूछताछ कर रहे थे। इसी बीच पूजा कुमारी के पति ने मोबाइल पर पूजा से संपर्क किया तो उसने बताया कि वह महिला थाना हुसैनाबाद में है। कुछ ही देर बाद पूजा कुमारी का पति चार पहिया वाहन से थाना पहुंचा। पति पत्नी को बैठाकर आपसी सहमति से रहने की बात कर रहे थे। समझाने के दौरान ही चंदन गुप्ता जोर जोर से थाने में चिल्लाने लगा। गाली गलौज करते हुए एएसआई का कॉलर पकड़ लिया और मारपीट करने लगा।